Hello my dear lovely students, welcome back to my channel Shubham lecturer. जितने भी हमारे स्टूडेंट सात मार्च को class twelve chemistry का पेपर देने वाले हैं उनके लिए आज का ये वीडियो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट कमेंट कर रहे थे सर मेरी Chemistry की तैयारी अच्छे से नहीं हुई है, ऐसे में आप Chemistry के पूरे बुक के महत्वपूर्ण प्रश्नों को एक ही वीडियो में बताइए। मतलब Chemistry में जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सारे क्वेश्चन को आप एक वीडियो में बताइए। तो आज का ये वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप भी जा रहे हो सात मार्च को Chemistry का पेपर देने तो इस वीडियो को देख के जाना, नहीं तो बाद में रोना पड़ेगा, क्योंकि आज के इस क्लास में मैं पूरे बुक के जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न हैं सबको बताऊंगा, जितने भी क्वेश्चन आपको पढ़ के जाने हैं। ठीक है, तो बस इतना पढ़कर जाना, सात मार्च को आपको पचानवे परसेंट लाने से कोई नहीं रोक सकता। ठीक है, तो आपका भी टारगेट है कि सेवेंटी में सेवेंटी हम लोग लेकर आए Chemistry में, तो आपको थोड़ा मेहनत करना होगा। जो जो टॉपिक मैं इस क्लास में बताऊंगा वो सारे टॉपिक आपको पढ़ने होंगे। और ये कोई छोटा मोटा क्लास नहीं है, बहुत ही स्पेशल क्लास है, क्योंकि इस वीडियो में हम Chemistry के जो अति लघु उत्तरीय प्रश्न होते हैं दो नंबर वाले, लघु उत्तरीय प्रश्न जो तीन नंबर वाले होते हैं, लघु उत्तरीय प्रश्न जो चार नंबर वाले होते हैं, विस्तृत उत्तरीय प्रश्न जो पांच नंबर वाले होते हैं, और जितने भी महत्वपूर्ण रिएक्शन हैं उन सबको मैं एक ही वीडियो में बताऊंगा। सही सुना आपने, मैंने चैप्टर वाइज क्वेश्चंस की एक लिस्ट तैयार की है। इस लिस्ट से करोगे पढ़ाई तो टॉपर लिस्ट में आपका भी नाम आएगा। ठीक है, तो जितने भी क्वेश्चन है पहले हम एक एक चैप्टर के अति लघु उत्तरीय प्रश्नों को देखेंगे कि अति लघु उत्तरीय में आपको क्या क्या पढ़ के जाना है दो दो नंबर में, और फिर हम चैप्टर वाइज लघु उत्तरीय प्रश्नों को देखेंगे, फिर हम चैप्टर वाइज लघु उत्तरीय प्रश्न जो चार नंबर के आते हैं उनको देखेंगे, तीन और चार नंबर के। ठीक है, फिर विस्तृत उत्तरीय प्रश्नों को देखेंगे जो पांच नंबर के आते हैं, फिर जो रिएक्शन इंपॉर्टेंट है उनको भी हम जानेंगे। वीडियो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, अगर इसको नहीं देखा तो क्या देखा। चलिए स्टार्ट करते हैं। बस इस वीडियो को आप लोग लाइक करना, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करना, ताकि ऐसी क्लासेस मैं आपको देता रहूं। देखिए सबसे पहले हम लोग बात करेंगे दो नंबर वाले प्रश्नों की। मैं चैप्टर वाइज बताऊंगा। ये आपका फर्स्ट चैप्टर का टॉपिक है, विलयन चैप्टर का। ठीक है, तो दो नंबर वाले पहले विलयन चैप्टर के टॉपिक को हम देख लेते हैं। देखो सबसे पहला टॉपिक है दो नंबर में मोलरता। मोलरता आपकी Chemistry में बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है भैया, इसको पढ़ लेना। और मोलरता से रिलेटेड न्यूमेरिकल भी आता है, तो आप लोग जब इसको पढ़ें तो आप इसका फॉर्मूला, इसका परिभाषा और इसका सब न्यूमेरिकल भी पता होना चाहिए। तो मैंने आपको चैप्टर वाइज क्वेश्चन प्रोवाइड कराया, मैंने Chemistry के जितने भी चैप्टर हैं सारे चैप्टर के क्वेश्चंस मैंने आपको दिए हैं। ठीक है, मैराथन क्लासेस भी आपको दी गई हैं, तो वहां से जाकर आप देख सकते हैं। एक क्लास मैंने लिया था सत्तर नंबर पक्का वाला एक क्लास, ठीक है, तीन पांच छह घंटे की वो क्लास होगी, उसको देख लो, काम हो जाएगा बहुत आसानी से। ठीक है, दूसरा टॉपिक है मोललता, इसको भी पढ़ लेना। देखो विलयन चैप्टर जो है इससे न्यूमेरिकल ज्यादातर आते हैं। मैं न्यूमेरिकल भी आपको बताऊंगा अभी लास्ट में कि किस चैप्टर से सबसे ज्यादा न्यूमेरिकल आते हैं, तो ध्यान से इस वीडियो को देखना, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, इससे आपको सब कुछ पता चल जाएगा क्या क्या इंपॉर्टेंट है।
तो दो नंबर में मोलरता, मोललता, मोल प्रभाज को पढ़ लेना। हेनरी का नियम तो आपको पता ही है कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे विलयन चैप्टर में। राउल्ट का नियम ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इतने टॉपिक हमारे चैप्टर वन में इंपॉर्टेंट है। कुछ स्टूडेंट कहेंगे सर ये दो ही नंबर में आएगा, ये तीन नंबर में नहीं आ सकता। देखो भैया ये दो नंबर में भी आता है, तीन में भी आ सकता है, लेकिन ज्यादातर जो देखा गया है वो दो नंबर में इसको देखा गया है, इसीलिए मैं आपको दो नंबर वाले क्वेश्चंस में बता रहा हूं, ठीक है। हो सकता है ये तीन नंबर में भी आए, चार में भी आ सकता है। आपको टॉपिक पढ़ना है, नंबरिंग से हमें क्या लेना, हमें टॉपिक पता है, चाहे दो नंबर में आए तीन नंबर में आए, हम उसको बहुत आसानी से लिख देंगे, ठीक है। तो विलयन चैप्टर का दो नंबर वाला क्वेश्चन इतना इंपॉर्टेंट है। अब दूसरा चैप्टर है विद्युत रसायन। देखो मैं चैप्टर वाइज आपको बताऊंगा, वीडियो भले ही थोड़ा सा लॉन्ग हो जाए लेकिन ऐसा क्लास आपको कहीं नहीं मिलेगा। ये विद्युत रसायन चैप्टर, पहले हम दो दो नंबर के पूरे चैप्टर के क्वेश्चन पढ़ेंगे, फिर तीन तीन नंबर, फिर चार चार नंबर, फिर पांच पांच नंबर, फिर इंपॉर्टेंट रिएक्शन और इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल, सब कुछ मैं आपको बताऊंगा, ध्यान से देखना। देखो विद्युत रसायन में दो नंबर में रेडॉक्स विभव के बारे में पढ़ लेना, सेल का विद्युत वाहक बल पढ़ लेना, विशिष्ट चालकता पढ़ लेना, विशिष्ट प्रतिरोध के व्युत्क्रम को विशिष्ट चालकता कहते हैं, कोलराउश का नियम पढ़ लेना, ठीक है, ये भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, फैराडे का नियम। अगर देखा जाए दो नंबर तीन नंबर की दृष्टि से हमारा विद्युत रसायन चैप्टर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी मैं तीन नंबर में भी क्वेश्चन बताऊंगा, जो क्वेश्चन यहां पे छूट रहे हैं वो तीन नंबर या चार नंबर में मैं भी आपको बताऊंगा, टेंशन मत लेना जब तक हम हैं, ठीक है। तो ये इतने टॉपिक विद्युत रसायन चैप्टर में इंपॉर्टेंट है। ऐसा मत कहिएगा सर आपने नहीं बताया, सर्च करो class twelve chemistry important question Shubham lecturer, आपको मैराथन क्लासेस तीन तीन चार चार घंटे की मिल जाएंगी। नहीं देख रहे हो गलती आपकी है, नहीं पढ़ाई की गलती आपकी है, किसी और पे आप गलती नहीं दे सकते, ठीक है। रासायनिक बलगतिकी चैप्टर तीसरे चैप्टर पर चलते हैं। इसमें दो नंबर में अभिक्रिया का वेग पढ़ लेना, अभिक्रिया का वेग स्थिरांक पढ़ लेना, शून्य कोटि की अभिक्रिया पढ़ लेना, ठीक है, ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एक और टॉपिक इसमें इंपॉर्टेंट है, प्रथम कोटि की अभिक्रिया, मतलब अभिक्रिया की कोटि और आणविकता, इन सबके बारे में इसमें पढ़ लेना। डी एवं एफ ब्लॉक के तत्व चैप्टर में देखिए संक्रमण तत्व पढ़ लेना, मतलब संक्रमण तत्व क्या होते हैं, कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है आप सोचिए। डी एंड एफ ब्लॉक के तत्व चैप्टर को खोल लीजिए और देखिए ये कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। तो ऐसे आपको पढ़ाई करना है। अंतः संक्रमण तत्व को पढ़ लेना, लैंथेनाइड, ये तीनों टॉपिक हमारे डी एंड एफ ब्लॉक तत्व में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसको बिल्कुल भी मिस आउट मत करना। चैप्टर फाइव पे आते हैं उपसह संयोजन यौगिक। देखिए हमें बहुत सारी चीजें इसमें पढ़नी है। अभी मैं दो नंबर वाला बता रहा हूं, फिर तीन नंबर वाला बताऊंगा, चार नंबर, पांच नंबर। ये क्लास इंपॉर्टेंट है, थोड़ी जल्दी मैं इसलिए बता रहा हूं आप कम से कम समय में सारे टॉपिक को कवर कर सके। और आप खुद का टेस्ट लीजिए भैया, इतने सारे टॉपिक जो मैं बता रहा हूं इसमें क्या क्या आपको पहले से पता है, ठीक है, कितनी पढ़ाई आपने की है। देखो उपसह संयोजन यौगिक में आप लिगैंड को पढ़ लेना, what is ligand, और लिगैंड कितने प्रकार का होता है, जैसे एक दंतुर, द्विदंतुर, उभय दंतुर, ठीक है, जो भी है वो आपको पढ़ लेना है।
उपसहसंयोजन संख्या को पढ़ लेना और संकर आयन। इतने टॉपिक हमारे चैप्टर फाइव में इंपॉर्टेंट है। तो हमारा फर्स्ट Chemistry जो है यहाँ पे पांच चैप्टर हो चुका है। अब सिक्स चैप्टर जो है ऑर्गेनिक Chemistry, इसमें हैलो एल्केन तथा हैलो एरीन चैप्टर पहले आता है, ठीक है। चैप्टर नंबर सिक्स अगर हम बात करें, हमारे Chemistry में यूपी बोर्ड सिर्फ टेन चैप्टर है भैया, दस चैप्टर ही आपको पढ़ने, घोल कर पी लो, एग्जाम में कुछ नहीं है इसमें, ठीक है। देखो वुड्स अभिक्रिया पढ़ लेना, वुड्स अभिक्रिया देखो जितने भी महत्वपूर्ण अभिक्रियाएं हैं हमारे सेकंड Chemistry में सबको पढ़ लेना, चाहे वो वुड्स अभिक्रिया हो, वुड्स फिटिंग अभिक्रिया हो, स्मिथ अभिक्रिया हो, कार्बिल एमीन अभिक्रिया हो, कैनिजारो अभिक्रिया हो, ठीक है, कुछ भी हो, सारे रिएक्शंस को आपको पढ़ के जाना है। और एक क्लास मैंने आपको दिया है, मैंने जितने भी नेम्ड रिएक्शन हैं उनका एक क्लास मैंने आपको दिया है, लगभग एक घंटे की क्लास है, उसमें जितने भी नेम्ड रिएक्शन है सबको एक ही वीडियो में बता दिया है। तो सर्च कर लेना class twelve chemistry important reaction Shubham lecturer, वो क्लास मिल जाएगा, उसको अगर देख लिया जितने भी नेम्ड रिएक्शन है आपके सब फाइनल हो जाएंगे। पढ़ा मैंने सब कुछ रखा है, गलती आपकी है कि आपने पढ़ा नहीं होगा, और जो बच्चे हमसे रेगुलर जुड़े हैं उन्होंने वो क्लास देख ली होगी हंड्रेड परसेंट। वुड्स फिटिंग अभिक्रिया पढ़ लेना, क्लोरोफॉर्म के बारे में पढ़ लेना, जो हमारा C H C L three होता है, इसको क्लोरोफॉर्म भी बोलते हैं या ट्राइक्लोरोमेथेन भी बोलते हैं, क्योंकि तीन क्लोरीन है तो ट्राइक्लोरो, एक कार्बन है तो मेथेन, ट्राइक्लोरोमेथेन, बस हो गया। Seven number chapter alcohol, phenol एवं ईथर, इस चैप्टर में क्या पढ़ के जाओगे, अल्कोहल की जल में विलेयता, आखिर अल्कोहल जल में किस प्रकार से विलेय होते हैं, इसको पढ़ लेना। विलियमसन संश्लेषण अपक्रिया, ये नेम्ड रिएक्शन है, इसको पढ़ लेना। मैंने आपको चैप्टर वाइज नेम्ड रिएक्शन भी प्रोवाइड करा दिया है, पूरा नेम्ड रिएक्शन एक क्लास में भी मैंने आपको दिया है, जाकर पढ़ लेना, बाद में पछताना नहीं पड़ेगा, ठीक है। चैप्टर एट पे चलते हैं, एल्डिहाइड, कीटोन एवं कार्बोक्सिलिक अम्ल पे, ठीक है। इसमें दो नंबर में यूरोट्रोपिन के बारे में पढ़ लेना, what is urotropin, मतलब ये जो सारे क्वेश्चन है ये मैंने रिसर्च करके अच्छे से टॉपिक्स को लिखा है ताकि आपको मैं प्रोवाइड करा सकूं, बोर्ड एग्जाम के समय आप आग लगा सकें और सात मार्च को जाकर पचानवे परसेंट फोड़ सकें Chemistry में, ठीक है। यूरोट्रोपिन पढ़ लेना, फॉर्मेलिन क्या होता है इसको पढ़ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्लीमेंस अपचयन, ये भी टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, और स्मिथ अपक्रिया भैया, ये चारों टॉपिक एल्डिहाइड, कीटोन एवं कार्बोक्सिलिक अम्ल में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इनको बिना पढ़े मत बजाना है। Amine chapter nine number chapter में अभी हम दो दो नंबर वाले क्वेश्चन देख रहे हैं, अभी तो ट्रेलर है, पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त, अभी तीन नंबर चार नंबर सबको पढ़ेंगे। क्लास भले ही थोड़ी लंबी हो लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट होगी। एमीन में देखो कार्बिल एमीन अपक्रिया, ठीक है, नाइट्रोबेंजीन बनाने की विधि, डाइजोनियम लवण, ये सब दो नंबर में अक्सर आते हैं, तो इनको पढ़ लेना, ठीक है। और कार्बिल एमीन अपक्रिया वो नेम्ड रिएक्शन वाले क्लास में आपको मिल जाएगा, ठीक है। जैव अणु में चलते हैं हम लोग भैया। जैव अणु बायोमोलिक्यूल में काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। बायोमोलिक्यूल से दो नंबर वाले क्वेश्चन आते ही आते हैं, तो जितना टॉपिक मैं बता रहा हूं पढ़ लेना। क्वेश्चन दूसरे तरह से आएंगे, जैसे मैं कार्बोहाइड्रेट आपको टॉपिक बता रहा हूं, उसमें आएगा कार्बोहाइड्रेट को परिभाषित कीजिए, इस प्रकार से कुछ क्वेश्चंस आएंगे, तो उतना तो आप एडजस्टमेंट कर ही लेंगे, ठीक है। तो जैव अणु में कार्बोहाइड्रेट पढ़ लेना, मोनोसैकेराइड्स क्या होते हैं, मॉलिस परीक्षण क्या है, एमिनो अम्ल क्या है, प्रोटीन क्या है, इन सब के बारे में तो पढ़ना ही होगा, ठीक है। न्यूक्लिक अम्ल जो है अभी तीन नंबर में आएगा। तो ये आपका टेन नंबर चैप्टर था। तो वन से लेकर टेन तक जितने भी दो नंबर वाले क्वेश्चन थे वो हमारा इंपॉर्टेंट जो भी था वो मैंने आपको प्रोवाइड करा दिया, मतलब चैप्टर वन से टेन तक दो नंबर वाले क्वेश्चन। लेकिन अभी तीन नंबर वाले क्वेश्चन को देखते हैं, क्योंकि मैं कहता रहता हूं ट्रेलर है, अभी पिक्चर बाकी है। तीन नंबर वाले पे आते हैं। अब दो नंबर में बहुत सारे टॉपिक मैंने आपको बता दिए, तीन नंबर में देखो विलयन चैप्टर सबसे पहले देखते हैं। इसमें परासरण दाब तीन नंबर में अक्सर आता है। परासरण दाब क्या होता है, ऑस्मोटिक प्रेशर, ठीक है, ये काफी इंपॉर्टेंट है। दूसरे चैप्टर विद्युत रसायन में मानक इलेक्ट्रोड विभव, प्रबल तथा दुर्बल विद्युत अपघट्य, इसके बारे में पढ़ लेना, ये विद्युत रसायन में आता है। देखो अभी मैं आपको चार नंबर वाले लघु उत्तरीय बताऊंगा, कुछ क्वेश्चंस उसमें एडजस्ट होंगे, ये ध्यान रखिएगा। जैसे यहां पे मैं आपको बता रहा हूं, लेकिन चार नंबर वाला क्वेश्चन जब मैं बताऊंगा तो जो क्वेश्चन छूट रहे हैं वो चार नंबर में आ जाएंगे, और जो लॉन्ग क्वेश्चन आते हैं वो भी मैं इसी क्लास में बताऊंगा। तो ये विद्युत रसायन चैप्टर में ये दोनों क्वेश्चन आपको पढ़ के जाने। रासायनिक बलगतिकी में अभिक्रिया की आणविकता, मॉलिक्यूलरिटी ऑफ रिएक्शन, इसको पढ़ लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है। अभिक्रिया की कोटि क्या होती है, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन एंड आभासी एकाणुक अभिक्रिया, ठीक है, ये तीनों टॉपिक आपको रासायनिक बलगतिकी चैप्टर में पढ़ के जाने हैं, ठीक है। केमिकल काइनेटिक्स में अभिक्रिया की आणविकता, अभिक्रिया की कोटि, आभासी एकाणुक अभिक्रिया, that's three topic is most important for your board exam in chemical kinetics chapter in three number, ठीक है। Next D and F block elements में लैंथेनाइड पढ़ लेना, संक्रमण तत्व पढ़ लेना, ये डी एंड एफ ब्लॉक के तत्व में मतलब तीन तीन नंबर में आते हैं। लैंथेनाइड्स क्या होते हैं, लैंथेनाइड्स के एलिमेंट्स के नाम आपको जानना होगा, मतलब लैंथेनाइड होता क्या है और लैंथेनाइड्स के नाम क्या क्या है उसका थोड़ा सा पढ़ लेना, ठीक है। एलिमेंट्स के बारे में, संक्रमण तत्व के बारे में पढ़ना। उपसहसंयोजन यौगिक में जो मैंने बताया था लिगैंड के प्रकार, एक दंतुर, द्विदंतुर तथा उभय दंतुर लिगैंड, ये सब अक्सर आते हैं। इसमें आपको उपसहसंयोजक यौगिकों का जो नामकरण है वो भी आना चाहिए, क्योंकि वो भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में जोरों शोरों से आ रहा है, ठीक है। तो ये आपका हो गया। नेक्स्ट चैप्टर पे चलते हैं भैया, तीन नंबर में हाइलो एल्केन तथा हाइलो एरीन में। इसमें सैटजेफ का नियम इंपॉर्टेंट है, एक सैटजेफ नियम है, आपने देखा होगा या पढ़ा होगा, वो इंपॉर्टेंट है। हैलोफॉर्म अभिक्रिया ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, नेम रिएक्शन में आपको ये भी मिलेगा। फ्रीडल क्राफ्ट्स अभिक्रिया ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये सब बीवीआई क्वेश्चन है, मतलब वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो इनको आप मिस मत कीजिएगा। ये तीन टॉपिक हमारे चैप्टर सिक्स में बहुत इंपॉर्टेंट है, सैटजेफ नियम, हैलोफॉर्म अपक्रिया, फ्रीडल क्राफ्ट्स अपक्रिया, ठीक है, इनको पढ़ के जाना। अल्कोहल, फिनॉल एवं ईथर में आप लोग अल्कोहल का I U P A C name, I U P A C nomenclature of alcohol, इसके बारे में पढ़ना। ल्यूकास टेस्ट क्या होता है, ल्यूकास परीक्षण क्या होता है, इसको भी आप पढ़ लेना, ठीक है। तो ये दोनों टॉपिक सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है अल्कोहल, फिनॉल एवं ईथर चैप्टर में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग।
एक और टॉपिक है इसमें क्लोरोबेंजीन से फिनॉल बनाना। हाँ, आप क्लोरोबेंजीन से फिनॉल को कैसे प्रोड्यूस करेंगे, कैसे बनाएंगे, ये टॉपिक भी अल्कोहल, फिनॉल एवं ईथर चैप्टर में बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मतलब क्लोरोबेंजीन से फिनॉल बनाना, ठीक है, ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है। एल्डिहाइड, कीटोन एवं कार्बोक्सिलिक अम्ल चैप्टर में क्या इंपॉर्टेंट है भैया, ये हमारा चैप्टर नंबर एट है, तीन नंबर में इसमें कैनिजारो क्रिया, ये जो तीनों रिएक्शन बता रहा हूं बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको बिना पढ़े आपको नहीं जाना है। कैनिजारो क्रिया बिल्कुल से पढ़ लेना है, इसी में एक एल्डोल संघनन है, इसको भी पढ़ लेना है, और बेंजोइन संघनन। ये तीनों रिएक्शन अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं Chemistry के पेपर में। आप प्रीवियस ईयर पेपर को उठाकर देख लीजिए, कैनिजारो क्रिया और ये ल्यूकास टेस्ट, ल्यूकास परीक्षण तो अक्सर आता है। तो इन सारे टॉपिक्स को मिस आउट नहीं करना, जो भी टॉपिक मैं इसमें बता रहा हूं, ठीक है, इसको बिल्कुल भी मिस मत करना। अगर आपको अच्छा नंबर लाना है, सेवेंटी में सिक्सटी फाइव प्लस लाना है, तो आपको इनको पढ़ के जाना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट चैप्टर पे, एमीन चैप्टर पे आते हैं हम लोग। एमीन में देखिए स्मिट अपक्रिया, ये तो इंपॉर्टेंट है ही, तीन नंबर में अक्सर आती है। प्रयोगशाला में एथिल एमीन बनाना, जो आपका एथिल एमीन होता है C two H five N H two, ये एथिल एमीन का फॉर्मूला है, इसको प्रयोगशाला में कैसे बनाएंगे ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। टेन नंबर चैप्टर बायोमोलिक्यूल, जैव अणु में क्या क्या इंपॉर्टेंट है। ग्लूकोज का ऑक्सीकरण, ऑक्सीडेशन ऑफ ग्लूकोज, ठीक है। डी एन ए और आर एन ए में अंतर बहुत इंपॉर्टेंट है। What is the difference between D N A and R N A? D N A का फुल फॉर्म क्या होता है बता सकते हो? बिल्कुल, डी एन ए का डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड और आर एन ए का राइबोज न्यूक्लिक एसिड हो गया। लिपिड्स क्या होते हैं और प्रोटीन का विकृतीकरण, तीन तीन नंबर में ये टॉपिक्स बहुत इंपॉर्टेंट है। मतलब ग्लूकोज का ऑक्सीकरण आपको बहुत अच्छे से पढ़ना है, मतलब कैसे ऑक्सीडेशन आप हम ग्लूकोज का कराएंगे और ऑक्सीडेशन पे बनेगा क्या, ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। डी एन ए और आर एन ए में अंतर क्या है, what is the difference between D N A and R N A and lipids and protein का विकृतीकरण, ये टॉपिक तीन तीन नंबर में इंपॉर्टेंट है। तो हमने यहां पर एक चैप्टर से लेकर दस चैप्टर पर तक जो तीन तीन नंबर वाले क्वेश्चन थे उनको भी जाना। आप लोग एक आइडिया लगाइएगा कि इसमें से कितने क्वेश्चन हमको पता है, किस लायक हूं मैं, ठीक है। खुद का टेस्ट लीजिए, एग्जाम आ गया है, बस आप लोग सोचिए कि क्या मैं कर सकता हूं, कितना मैं जानता हूं, ठीक है, ये सब आपका काम है, आप खुद देखिए, ठीक। आगे बढ़ते हैं हम लोग, चार नंबर पे आते हैं भैया, अभी खत्म नहीं हुआ है। चार नंबर, फिर पांच नंबर, पांच नंबर में भी बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज रहते हैं, सर पांच नंबर में हम क्या क्या पढ़ेंगे, किस चैप्टर से विस्तृत उत्तरीय प्रश्न सबसे ज्यादा आते हैं भैया, तो वो भी मैं बताऊंगा। चार नंबर में अगर देखा जाए तो विलयन चैप्टर में काफी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। एक तो क्वथनांक का उन्नयन पढ़ लेना, क्वथनांक का उन्नयन क्या होता है इसका फॉर्मूला जरूर पढ़ लेना, क्योंकि इससे रिलेटेड न्यूमेरिकल हमेशा आता रहता है, ठीक है, तो इसको बिल्कुल मिस मत करना। हिमांक में अवनमन क्या होता है, इसको भी पढ़ लेना। मोलल उन्नयन स्थिरांक क्या है, मोलल अवनमन स्थिरांक, इन सबका फॉर्मूला जरूर पढ़ना, क्योंकि मोलल उन्नयन स्थिरांक, मोलल अवनमन स्थिरांक ये अक्सर बोर्ड एग्जाम के में देखने को मिलता है। क्लियर है, आपने खुद देखा होगा मोलल उन्नयन स्थिरांक के न्यूमेरिकल्स आपने देखा होगा, ठीक है, मोलल अवनमन स्थिरांक के न्यूमेरिकल देखा होगा, के बी के एफ वाला न्यूमेरिकल, ठीक है, आप विलयन चैप्टर अगर अच्छे से पढ़े होंगे, और चैप्टर तीन चार चैप्टर दो तीन चैप्टर ही है न्यूमेरिकल वाले। अभी मैं लास्ट में डिस्कस करूंगा कौन कौन से चैप्टर से न्यूमेरिकल आते हैं। परासरण दाब क्या होता है, ये तीन नंबर चार नंबर में भी आता है। तो इतने टॉपिक कुछ अलग अलग टाइप्स के आते हैं। लघु उत्तरीय प्रश्नों का भी मैंने आपको क्लास दिया है, चैप्टर वन से टेन तक देख लें या चैप्टर वन से फाइव तक देख लें, सारी क्लासेस आपको उपलब्ध कराई गई हैं, ठीक है। Chemistry में मैंने बहुत सारी क्लासेस ली हैं, पढ़ने वाला काम आपका है। चैप्टर टू विद्युत रसायन में चार नंबर में क्या इंपॉर्टेंट है, इलेक्ट्रोड विभव क्या है, विद्युत रासायनिक श्रेणी, ये दोनों टॉपिक रट के जाना, एकदम से समझ के जाना, रटना नहीं, हमें पढ़ना है। इलेक्ट्रोड पोटेंशियल क्या होता है, इलेक्ट्रोड विभव एंड इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज, विद्युत रासायनिक श्रेणी क्या होती है, ये दोनों टॉपिक ट्रेंडिंग में चल रहे हैं। विद्युत रसायन चैप्टर में इलेक्ट्रोड विभव, विद्युत रासायनिक श्रेणी, इनको मिस आउट आप नहीं कीजिएगा, क्योंकि ये टॉपिक विद्युत रसायन में अक्सर आते हैं। इलेक्ट्रोड विभव पट्टी, इलेक्ट्रोड विभव से आप क्या समझते हैं, विद्युत रासायनिक श्रेणी और इसके अनुप्रयोग बताइए, तो ये सब टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, मैंने पढ़ाया भी है। केमिकल काइनेटिक्स में देखिए अभिक्रिया की कोटि को पढ़ लेना, अभिक्रिया की कोटि क्या होती है, अभिक्रिया की कोटि कितने प्रकार की होती है, और अभिक्रिया की आणविकता मॉलिक्यूलरिटी ऑफ रिएक्शन, इसको पढ़ लेना। और अक्सर चार नंबर में एक क्वेश्चन आता है, अभिक्रिया की कोटि और आणविकता को समझाइए, या फिर अभिक्रिया की कोटि और आणविकता में अंतर स्पष्ट कीजिए, तो वो आपको आना चाहिए, ठीक है। डी एंड एफ ब्लॉक के तत्व चैप्टर में देखिए टेन नंबर, संक्रमण तत्व एवं इसकी विशेषताएं, संक्रमण तत्व और उसकी विशेषता, लैंथेनाइड एवं एक्टिनाइड श्रेणी, ये दोनों टॉपिक चैप्टर फोर में बहुत इंपॉर्टेंट है। चैप्टर फाइव पे आते हैं, इसमें भी दो सिद्धांत हैं उपसह संयोजन यौगिक चैप्टर में, एक वर्नर सिद्धांत आप पढ़ लीजिएगा, वर्नर थ्योरी क्या है, और एक संयोजकता आबंध सिद्धांत, बैलेंस बॉन्ड थ्योरी बी बी टी इसको बोलते हैं। ये दोनों टॉपिक आपको चैप्टर नंबर फाइव में पढ़ के जाने हैं, ठीक है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। चैप्टर सिक्स पे हम लोग चलेंगे हैलो एल्केन तथा हैलो एरीन में। इस चैप्टर में जितने भी टॉपिक हैं मैं इसमें बताऊंगा जो आपके सामने है, ये आप लिखकर ले लीजिए, एक ना एक टॉपिक आना ही आना है। एक है एक आणुक नाभिक रागी प्रतिस्थापन यानी कि एस एन वन अभिक्रिया, एक है द्विआणविक नाभिक रागी प्रतिस्थापन यानी कि एस एन टू अभिक्रिया, और एक है डी डी टी। ये तीनों टॉपिक ट्रेंडिंग में है, hashtag number one in trending, ठीक है।
S N one reaction and S N two reaction और डी डी टी, ठीक है। इसको आपको चार नंबर में बिल्कुल से पढ़ के जाना है। अब देखिए स्टूडेंट नेक्स्ट चैप्टर हमारा है chapter number seven, alcohol phenol एवं ईथर। इसमें क्या क्या इंपॉर्टेंट है, इसमें भी कुछ नेम रिएक्शन है जो बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो एक तो राइमर टीमन अपक्रिया, जो मैंने नेम रिएक्शन वाला आपको क्लास बताया उसमें मैंने ये आपको बताया है राइमर टीमन रिएक्शन, ठीक है। और कोल्बे अपक्रिया काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अल्कोहल फिनॉल एवं ईथर के उपयोग, देखिए चैप्टर का नाम है अल्कोहल फिनॉल एवं ईथर, तो इसके यूजेस पूछा जाएगा। एक है एथेनॉल बनाने की विधि, एथेनॉल का फॉर्मूला होता है C two H five O H, तो ये है student ethyl alcohol C two H five O H, ठीक है। और इसी का आई यू पी ए सी नाम होता है एथेनॉल। तो ऐसा मत समझिएगा कि एथिल अल्कोहल और एथेनॉल अलग अलग हैं, दोनों सेम ही होते हैं, ठीक है। तो ये आपके अल्कोहल फिनॉल एवं ईथर चैप्टर में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, राइमर टीमन अपक्रिया, कोल्बे अपक्रिया, अल्कोहल फिनॉल एवं ईथर के उपयोग और एथेनॉल बनाने की विधि। अब चैप्टर एट पे चलते हैं, एल्डिहाइड कीटोन एवं कार्बोक्सिलिक अम्ल में। इसमें आप लोग परकिन अपक्रिया पढ़ लीजिएगा और प्रयोगशाला में फॉर्मेल्डिहाइड बनाना, एच सी एच ओ जो होता है फॉर्मेल्डिहाइड, इसको प्रयोगशाला में कैसे बनाएंगे, ये एल्डिहाइड कीटोन एवं कार्बोक्सिलिक अम्ल में इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अभी आपके पांच नंबर वाले में भी बहुत सारे क्वेश्चन है, उसको भी मैं यहां पे डिस्कस करूंगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, चैप्टर नाइन पे आते हैं, एमीन पे। देखो इसमें प्राथमिक एमीन, द्वितीयक एमीन एवं तृतीयक एमीन की पहचान कैसे करोगे। एमीन देखिए इसका functional group N H two होता है, तो प्राथमिक एमीन, द्वितीयक एमीन एवं तृतीय एमीन की पहचान, ठीक, ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें कुछ कैसे प्राप्त करोगे के रिएक्शन आते हैं, मतलब इसी में नहीं पूरे हमारे ट्वेल्थ का जो सेकेंड Chemistry है चैप्टर सिक्स से चैप्टर टेन तक, इसमें आपके कैसे प्राप्त करोगे क्या होता है जब के भी रिएक्शंस आते हैं, तो इसको मैंने ऑलरेडी बता रखा है। अगर आप लोग सर्च करोगे क्या होता है जब इंपॉर्टेंट रिएक्शन Shubham lecturer या कैसे प्राप्त करोगे इंपॉर्टेंट रिएक्शन Shubham lecturer, तो आपको क्लास मिल जाएगा, ठीक है। चैप्टर टेन जैव अणु पे चलते हैं भैया, इसमें क्या इंपॉर्टेंट है चार नंबर में देखिए, ग्लूकोज से ग्लूकोसाजोन, ग्लूकोनिक अम्ल एवं सार्बिटाल कैसे प्राप्त करेंगे। मतलब हम ग्लूकोज से ग्लूकोसाजोन, ग्लूकोनिक अम्ल एवं सार्बिटाल को कैसे प्राप्त करेंगे, ये टॉपिक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है जैव अणु चैप्टर में, ठीक है। तो इनको बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा। इसके बाद में हमारा छब्बीस नंबर है पेप्टाइड क्या है, पेप्टाइड्स क्या होते हैं, ये भी क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये दो टॉपिक हमारे बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं जैव अणु चैप्टर में। तो चार नंबर वाले भी क्वेश्चन हो गए चैप्टर वन से चैप्टर टेन तक। अब पांच नंबर वाले क्वेश्चन को पढ़ेंगे, फिर हम रिएक्शंस को जानेंगे, ठीक है, और जो आपका न्यूमेरिकल है उसको भी समझेंगे किस चैप्टर से आ सकता है।
पांच नंबर वाले प्रश्नों में विलयन चैप्टर में एक ही क्वेश्चन आता है। देखो मैं आपको क्लियरली बता दूं कि जो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न यानी कि विस्तृत उत्तरीय प्रश्न होते हैं पांच नंबर वाले, ये ज्यादातर हमारे चैप्टर सिक्स से चैप्टर टेन तक आते हैं। ये आपको ध्यान में रखना है क्योंकि काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चैप्टर एट से चैप्टर सिक्स से लेकर चैप्टर टेन तक। ठीक, देखिए सबसे पहले देखिए विलयन चैप्टर को हम लोग देखते हैं। निम्न पदों को परिभाषित कीजिए। निम्न पदों को परिभाषित करना है, जैसे मोल अंश, मोललता, मोलरता, द्रव्यमान प्रतिशत, इन सबको आपको परिभाषित करना है। ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। मतलब अगर विस्तृत उत्तरीय प्रश्नों में क्वेश्चन आएगा इस चैप्टर से तो ऐसे आएगा, तीन चार टॉपिक दे दिए जाएंगे, उसको परिभाषित करना होगा, फॉर्मूला लिखना होगा। विद्युत रसायन चैप्टर में मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड का सचित्र वर्णन तथा इसकी एक उपयोगिता भी लिखी है, ये आ सकता है। मतलब इस चैप्टर से विस्तृत उत्तरीय आने के चांसेस बहुत कम है, अगर आएगा भी तो ये क्वेश्चन आ सकता है। ठीक है, जो प्रोबेबिलिटी जिसकी ज्यादा है वो मैं बता दे रहा हूं। रासायनिक बलगतिकी में एक क्वेश्चन आ सकता है, can be, किसी रासायनिक अपक्रिया के वेग पर दाब, सांद्रता, ताप, उत्प्रेरक का क्या प्रभाव पड़ता है, ये आ सकता है, तो इसको क्लियर कर लीजिएगा। ठीक है, चैप्टर फोर में डी एम एवं एफ ब्लॉक के तत्व में आपका लैंथेनाइड आकुंचन क्या है, लैंथेनाइड आकुंचन के परिणाम क्या है, ये क्वेश्चन अक्सर आता है। मतलब इस चैप्टर से ये क्वेश्चन आता है, तो इसको आप लोग पढ़ लीजिएगा। मैंने आपको ट्वेल्थ chemistry के लॉन्ग क्वेश्चंस का अलग से वीडियो प्रोवाइड करा रखा है, उसको आप लोग जाकर देख लेना। चैप्टर फाइव में एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, कैन भी हो सकता है कि आ जाए, उपसह संयोजन यौगिक का। उपसह संयोजन संख्या को एक उदाहरण द्वारा स्पष्ट कीजिए, मतलब उपसह संयोजन संख्या क्या होती है उदाहरण सहित समझाइए। ठीक है, चैप्टर सिक्स पे चलते हैं हम लोग। हेलो एल्केन तथा हेलो एरीन, इसमें एक क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है। इलेक्ट्रॉन राज्ञी स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया क्या है, एरिल हैलाइड का उदाहरण देते हुए इसकी क्रियाविधि समझाइए। ये क्वेश्चन चैप्टर सिक्स से आ सकता है क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चैप्टर सेवन अल्कोहल में तो आपके क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है ही। प्रयोगशाला में डाई एथिल ईथर बनाने की विधि का वर्णन करो। डाई एथिल ईथर फॉर्मूला होता है C two H five O C two H five. ठीक है, इसकी विधि का आपको वर्णन करना है। संबंधित रासायनिक अभिक्रियाओं के समीकरण भी लिखिए, मतलब जो केमिकल रिएक्शन है इससे रिलेटेड उसके भी आपको केमिकल इक्वेशंस लिखने हैं। चैप्टर एट पे आते हैं, एल्डिहाइड, कीटोन एवं कार्बोक्सिलिक अम्ल। इसमें देखिए दो क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, मतलब जो हमारा विस्तृत उत्तरीय प्रश्न है वो चैप्टर सिक्स से चैप्टर टेन के बीच में आएगा, ये ध्यान रखिएगा, ज्यादातर प्रोबेबिलिटी इसी की है। देखो एल्डिहाइड, कीटोन एवं कार्बोक्सिलिक अम्ल, इसमें प्रयोगशाला में फॉर्मेल्डिहाइड बनाने की विधि, एच सी एच ओ बनाने की विधि आपको बतानी है, और इसकी सांद्र एन ए ओ एच घोल तथा अमोनिया के साथ होने वाली क्रियाओं का समीकरण लिखना है। मतलब आपको प्रयोगशाला में फॉर्मेल्डिहाइड कैसे बनाए ये बताना है, और इस फॉर्मेल्डिहाइड का सोडियम हाइड्रोक्साइड और अमोनिया जो एन एच थ्री होता है इसके साथ होने वाले रिएक्शंस को समझाना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इसको क्लियर कर लीजिएगा। इसी चैप्टर में शुद्ध एसीटोन बनाने की विधि का वर्णन कीजिए, इसके प्रमुख रासायनिक गुण लिखिए। ये कीटोन जो आपका है कीटोन ग्रुप से आता है एसीटोन, तो शुद्ध एसीटोन बनाने की प्रयोगशाला विधि का वर्णन करना है और इसके प्रमुख रासायनिक गुण भी लिखने हैं। तो ये चैप्टर एट था। अब देखिए स्टूडेंट चैप्टर नाइन है एमीन चैप्टर, ठीक है, ये नाइन नंबर चैप्टर है। इससे देखिए दो एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है बहुत ज्यादा। देखो एथिल अमीन बनाने का रासायनिक समीकरण लिखिए तथा निम्न के साथ इसकी रासायनिक अपक्रियाओं के समीकरण भी लिखिए, जैसे क्लोरोफॉर्म तथा एल्कोहलीय के ओ एच और नाइट्रस अम्ल। मतलब प्रयोगशाला में एथिल अमीन बनाना, C two H five N H two, ये एथिल अमीन है। क्योंकि एमीन चैप्टर है तो इससे जो लॉन्ग क्वेश्चन आता है वो एथिल अमीन बनाने का रासायनिक समीकरण आपसे पूछा जाता है कि प्रयोगशाला में एथिल अमीन कैसे बनाएंगे, ठीक है। और इसकी क्लोरोफॉर्म तथा एल्कोहलीय के ओ एच के साथ अपक्रिया बताना है और नाइट्रस अम्ल के साथ, ठीक है। चैप्टर टेन देखिए इसमें से ज्यादातर क्वेश्चन मैं आपको करा चुका हूं। अगर आप लोग सर्च करोगे class twelve chemistry important long question Shubham lecturer तो आपको क्लास मिल जाएगा, वहां से जाकर आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। जैव अणु पे चलते हैं, इसमें एक क्वेश्चन आ सकता है, ग्लूकोज का संरचना सूत्र लिखिए, इसकी तीन रासायनिक अभिक्रियाओं का वर्णन कीजिए जिसमें इसके पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड का होना सिद्ध होता है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आ सकता है। तो ये तो थे हमारे एक नंबर सॉरी दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर और पांच नंबर वाले क्वेश्चन। अब मैंने आपको कहा था कि मैं आपको अभिक्रियाएं भी बताऊंगा कौन कौन से रिएक्शन इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले ये जान लीजिए मैंने आपको क्या होता है जब और कैसे प्राप्त करोगे कि रिएक्शन तो आपको पढ़ने हैं, साथ में नेम्ड रिएक्शन कौन कौन से पढ़ने हैं। देखो चैप्टर सिक्स से आपको वुड्स अपक्रिया, वुड्स फिटिंग अपक्रिया, फ्रीडल क्राफ्ट्स अपक्रिया, हैलोफॉर्म अपक्रिया, इन चारों रिएक्शन को आपको हैलो एल्केन तथा हैलो एरीन चैप्टर से पढ़ के जाना है। जितने भी नेम रिएक्शन मैं आपको बता रहा हूं सबको मैं एक वीडियो में प्रोवाइड करा चुका हूं। मैंने आपसे कहा था कि आप लोगों को सारे नेम रिएक्शन मैं एक क्लास में प्रोवाइड करा चुका हूं, तो आप लोग सर्च करोगे class twelve chemistry important reaction Shubham lecturer, आपको क्लास मिल जाएगा। चैप्टर सेवन में कौन सा रिएक्शन इंपॉर्टेंट है, अल्कोहल फिनॉल ईथर में, इसमें विलियमसन संश्लेषण अपक्रिया, राइमर टीमन अपक्रिया, कोल्बे अपक्रिया अथवा कोल्बे स्मिट अपक्रिया, ये रिएक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। चैप्टर एट पे अगर चलें तो इसमें स्मिट अपक्रिया, चैप्टर एट आपका एल्डिहाइड कीटोन एवं कार्बोक्सिलिक अम्ल है, ठीक है। इसमें स्मिट अपक्रिया, कैनिजारो अपक्रिया, एल्डोल संघनन, क्लीमेंस अपचयन और बेंजोइन संघनन, ये रिएक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चैप्टर नाइन पे देखें अगर हम लोग तो इसमें कार्बिल एमीन अपक्रिया, हाफमान ब्रोमे एमाइड अपक्रिया, इसको पढ़ लेना। तो ये सारे जो नेम रिएक्शन अभी मैंने जो आपको बताए हैं इनको एक ही वीडियो में मैं आपको प्रोवाइड करा चुका हूं, उसको सर्च करके देख लेना। और दो प्रकार के रिएक्शन और आते हैं, एक तो आपका हो गया क्या होता है जब, क्या होता है जब, ठीक है। और एक आपका होता है कैसे प्राप्त करोगे, कैसे प्राप्त करोगे। ये दो टाइप के जो रिएक्शन है ये अक्सर आपके एग्जाम में आते हैं, तो इनको जरूर पढ़ लीजिएगा। आप लोग अगर सर्च करोगे क्या होता है जब इंपॉर्टेंट रिएक्शन Shubham lecturer या कैसे प्राप्त करोगे इंपॉर्टेंट रिएक्शन Shubham lecturer, तो आपको क्लास मिल जाएगी। मतलब ऐसी कोई क्लास नहीं है जो मैंने इसका नहीं लिया हो, इसका क्लास मैं आपको ऑलरेडी प्रोवाइड करा चुका हूं, ठीक है। तो इन रिएक्शंस को जरूर पढ़ लेना, क्योंकि हमारे चैप्टर सिक्स से चैप्टर टेन तक जो रिएक्शन मैंने बताए उसको तो आपको बिल्कुल से पढ़ के जाना है, क्योंकि ये टिप्पणी में भी आता है कि हैलोफॉर्म अपक्रिया पर टिप्पणी कीजिए, कैनिजारो अपक्रिया पर टिप्पणी कीजिए, और ऐसे भी आएगा निम्न पर टिप्पणी कीजिए, वुड्स अपक्रिया, हैलोफॉर्म अपक्रिया, कैनिजारो अपक्रिया, ऐसे दो तीन रिएक्शन दे दिए जाएंगे। ये आपके दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर और कभी कभी पांच नंबर में भी आते हैं, ठीक है। तो ये आपका था ट्वेल्थ Chemistry के पूरे बुक के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, पांच नंबर, सब कुछ। अब न्यूमेरिकल्स की थोड़ा सा यहां पे बात कर लेते हैं। देखो न्यूमेरिकल में सबसे पहला चैप्टर जो आपका है विलयन, इस चैप्टर से तो न्यूमेरिकल आएगा ही आएगा। तो इसमें मोल अर्ता, मोल अलता, मोल प्रभाज, मोलल उन्नयन स्थिरांक, मोलल अवनमन स्थिरांक, इन सब टॉपिक्स के न्यूमेरिकल आपको बिल्कुल से पढ़ लेने हैं, ये ध्यान रखिएगा। और ट्वेल्थ Chemistry के न्यूमेरिकल्स मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं, अगर आप लोग सर्च करेंगे solution chapter important numerical Shubham lecturer आपको क्लास मिल जाएगा, या class twelve chemistry important reaction Shubham lecturer फिर भी आपको क्लास मिल जाएगा। फिर चैप्टर टू विद्युत रसायन में भी कुछ न्यूमेरिकल है, इसको भी पढ़ लीजिएगा। चैप्टर थ्री रासायनिक बलगतिकी में तो न्यूमेरिकल्स ही न्यूमेरिकल्स हैं, इसको पढ़ लीजिएगा। पूरे Chemistry में टेन चैप्टर में सिर्फ यही तीन चैप्टर हैं जिनमें न्यूमेरिकल्स हैं। तो इन तीन चैप्टर में जितने भी टॉपिक हैं उनका फॉर्मूला जरूर आपको आना चाहिए। जैसे फर्स्ट चैप्टर में मोल अर्ता, मोल अलता, मोल प्रभाज, मोल अंश, ठीक है, ये मोल अंश मोल प्रभाज एक ही है, मोलल उन्नयन स्थिरांक, मोलल अवनमन स्थिरांक, ये सब न्यूमेरिकल्स आते हैं। सेकंड में आपका न्यूमेरिकल आता है सेल है, उसका विद्युत वाहक बल ज्ञात कीजिए, इस टाइप का न्यूमेरिकल। थर्ड चैप्टर में तो आपको पता ही है आ, कौन सा न्यूमेरिकल आता है इसमें, इसमें जो आपका ये अभिक्रिया कितने समय में पूरा होगा, अर्धायुकाल, और जो प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक का समीकरण है, ये सारे टॉपिक आपको बिल्कुल से आने चाहिए, ठीक है। तो ये था ट्वेल्थ Chemistry का एक ऐसा क्लास जिसमें मैंने आपको सारी चीजें बता दी, कितने नंबर में कौन कौन से क्वेश्चन आ सकते हैं, कौन कौन से क्वेश्चन आएंगे, कौन कौन से रिएक्शन इंपॉर्टेंट हैं, कौन कौन से नेम्ड रिएक्शन इंपॉर्टेंट है, न्यूमेरिकल्स किस चैप्टर से आएंगे, सारा पूरे Chemistry का हमने ऑपरेशन किया, ठीक है। तो इनको पढ़ के जाना, बाकी क्लासेज हम आपको डेली प्रोवाइड कराते रहते हैं, उसके अकॉर्डिंग आप लोग तैयारी करते रहना। तो आज का क्लास यहीं पर फिनिश होगा। जाते जाते इस वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।